माशाल्लाह, आप तो रेडी भी हो गई। ये जो कल सूट सिलवा के वही है?
हम्म।
ये तो बहुत अच्छा लग रहा है।
पहले पहले वाले।
हाँ? पहले वाला है?
हाँ।
अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, वेलकम करती हूँ मैं आपका एक बार फिर से sanamvlog चैनल पर। तो यहाँ पे आप कमेंट्स पढ़ सकते हैं, Sajid ne kausar K dress Ki tareef तो क्या कर दी, लोग तो जैसे उसके पीछे ही पड़ गए। कह रहे लगे कि आपको kausar का ड्रेस तो हमेशा नज़र आता है, वो तो हमेशा दिखती है, लेकिन Sitara आपको कभी नहीं दिखी, उसकी तारीफ़ करते हुए आपको क्या होता है। मतलब मैं तो बोल भी नहीं सकती, आप खुद ही ये कमेंट्स रीड कर लेना। कमेंट्स के नीचे ना मतलब लोगों की ऐसी लाइन लग गई है कि Sajid आपने kausar की तारीफ़ कर दी, Sitara की तारीफ़ क्यों नहीं की। अरे भाई, हो सकता है कि उसने Sitara की kausar से ज़्यादा तारीफ़ की हो, लेकिन ऑन कैमरा ना की हो, ऑफ कैमरा की हो। मतलब ज़रूरी तो नहीं है ना कि हर चीज़ वो आप लोगों को दिखा कर ही करे। kausar की तारीफ़ आप लोगों के सामने हो गई, कैमरे में हो गई, व्लॉगिंग में आ गई, Sitara की तारीफ़ व्लॉगिंग में नहीं आई होगी। ऐसी छोटी छोटी चीज़ों को आप लोग पकड़ के इतना बड़ा वो बतंगड़ बनाते हो, लोगों को ऐसे कमेंट्स करते हो, शर्म नहीं आती तुम लोगों को। स्टॉप नेगेटिविटी, पॉजिटिव रहें, बी पॉजिटिव यार। कभी कभी इंसान को पॉजिटिव भी सोचना चाहिए और दूसरों की लाइफ में इस तरह से इंटरफेयर करके तुम लोगों को बस यही कुछ मिलता है कि तुम लोग घरों में आग लगाते हो और बस किसी की लाइफ में क्या चल रहा है, कौन किसकी तारीफ़ कर रहा है, सब में तुम्हें क्या मतलब है। और यही लोग होते हैं जो चस्के लेने के लिए दूसरों की वीडियो में घुसते भी हैं और फिर बातें भी बनाते हैं। मतलब अगर तुम्हें kausar इतनी ही बुरी लगती है, Sajid तुम्हें इतना ही बुरा लगता है, तो फिर तुम उनकी व्लॉगिंग ही मत देखो, उनकी वीडियोस ही मत देखो। अब ये क्लिप तुम्हें नज़र नहीं आया होगा, आगे मैं क्लिप जो है अटैच करने वाली हूँ जहाँ पे Sajid सिर्फ Sitara के साथ गया है सहरी करने और kausar वेट में खड़ी हुई है, आधी रात को सोई नहीं है।
कौन से सो जाऊंगी।
आप खुद ही सुन लो।
kausar जाग रही थी, सोई नहीं है, नींद नहीं आई? इतना वहां पर रश था, इतना रश था, चलती ना तो अच्छा लगता।